नमस्कार। मैं आज इस कविता के माध्यम से AURANGABAD जिला का वर्णन कर रहा हूँ। शायद यह पृथ्वी पर कोई ऐसा जिला होगा जहाँ पर इस कविता में सुने गए तमाम चीज होगा। इतना महान हो सकता है। धन्य है जो इस धरा पर जन्म लिया है। तो सुने, इस कविता के माध्यम से मैं वर्णन कर रहा हूँ। मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी, ना मेरी जाति ना मेरे मजहब, मैं मानवतावादी हूँ, मैं मानवतावादी, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी। बाण भट्ट का कादम्बरी हूँ मैं, गुरु आश्रम भृगुरारी। बाण भट्ट का कादम्बरी हूँ मैं, गुरु आश्रम भृगुरारी। च्यवन ऋषि का तपोभूमि मैं, च्यवन ऋषि का तपोभूमि मैं, देवकुंड गुरु आश्रम आयुर्वेदी, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी। प्यारे भाइयों, यह ऐसा धरा है, ऐसी धरती है जो विश्व का प्रथम उपन्यास लिखा गया था, वह महाकवि बाणभट्ट है, जो AURANGABAD जिला के दाऊद नगर के नज़दीक हसपुरा में बाणभट्ट ग्राम स्थित है, जो राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि हुआ करते थे। उनका वह गांव है, उन्हीं के नाम पर यह बाणभट्ट गांव पड़ा। और भृगुरारी, जिसको अपभ्रंश में लोग भड़ारी कहते हैं, वह पुनपुन का संगम स्थान, जहां पर भृगु ऋषि के नाम पर गुरु आश्रम चलाया जाता था। वह पवित्र भूमि है औरंगाबाद। च्यवन ऋषि का यह तप भूमि है। वह देवकुंड, जहाँ पर दूर दूर से लोग आयुर्वेद के शिक्षा पाने के लिए देवकुंड के गुरु आश्रम में आते थे। वह औरंगाबाद भूमि है। फिर आगे हम लोग सुने, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी। मैं कुंवर सिंह के ससुर फतेह सिंह हूँ, मैं कुंवर सिंह का ससुर फतेह सिंह हूँ। मैं बिहार का चित्तौड़गढ़, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी। मैं फरीद का शेर खां बनाया, मैं फरीद को शेर खां बनाया, वह स्थान शेर घाटी। मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी। अनुग्रह का मैं ज्ञान पुंज हूँ, अनुग्रह का मैं ज्ञान पुंज हूँ, खाटी मैं मगहिया। बिहार का लैलिन मदन कुम्हार हूँ, मैं सात शहीद जगत पति भैया, मैं सात शहीद जगतपति भैया, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी। समझ सकते हैं, अठारह सौ ईस्वी में अंग्रेज़ों के दांत खट्टे करने वाले वीर कुंवर सिंह का ससुर फतेह सिंह, जो औरंगाबादी निवासी है और बिहार के धरती को पवित्र ए बनाने वाले औरंगाबाद, जिस औरंगाबाद को चित्तौड़, बिहार का चित्तौड़गढ़ कहा जाता है, यह औरंगाबाद धरती है। और जो शेर शाह को कोई नहीं जानता था, वह शेर शाह जब औरंगाबाद से, औरंगाबाद के जंगलों से गुजर रहा था तो एक शेर जैसी झपटा तो एक तलवार में उन्होंने शेर को दो टुकड़ा कर दिया था। और वह स्थान शेरघाटी है, जो वह स्थान, वह जिला जो फरीद को, जिसका बचपन का नाम फरीद था, उसको शेर खां और शेर शाह बना दिया।
अनुग्रह नारायण, जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाले अनुग्रह नारायण, जो अपने ही जिला में नहीं बल्कि पटना में एन कॉलेज, बाढ़ में एन कॉलेज, कई जगह शिक्षा के मंदिर स्थापित किए। वो अनुग्रह नारायण AURANGABAD के पावन धरती पर जन्म लिए और यहाँ का बोली खांटी मगहिया बोली है। खांटी मगही बोला जाता है। इसी धरती पर बिहार के लेनिन मदन कुमार जन्म लिए, जिन्होंने आजीवन समानतावादी विचारधारा से लड़ते रहे और बिहार से जमींदारी प्रथा का उन्मूलन किए। इतना ही नहीं, सात शहीद जो पटना सचिवालय में पटना सचिवालय के सामने सात शहीद देखते हैं, उन सात शहीद में जगतपति बिहार के धरती, बिहार के औरंगाबाद जिला के धरती पर जन्म लेने वाले हैं, जिन्होंने 1942 के आंदोलन में अंग्रेज को दिखा दिए। तो फिर आगे हम लोग देखें, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी, अमझर का दरगाह हूँ मैं, भगवान भास्कर का देव, अमझर का दरगाह हूँ मैं, भगवान भास्कर का देव, सोनभद्र सिंचित पवित्र भूमि हूँ मैं, सोनभद्र सिंचित पवित्र भूमि हूँ मैं, पुन पुन का पूर्वज अर्पण, पुन पुन पूर्वज अर्पण, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी हूँ। यह ऐसा धरती है जहाँ पर एक अमझर शरीफ है, वहाँ पर इस्लाम धर्मावलंबी देश विदेश से लोग आते हैं और उस दरगाह पर अपना नमन करते हैं। समझ सकते हैं कि अमीर खुसरो भी वहां पर आए थे और उस दरबाह, उस दरगाह पर अपना सिर झुकाए थे। यही भूमि है जहां पर भगवान भास्कर स्वयं देवनगरी में आकर आशीर्वाद देते हैं। लोग पहले मन्नत मानता है और तब वहां जा कर करके अर्पण करता है, वहां अर्घ देता है।
सोनभद्र से पवित्र यह संचित भूमि, पुनपुन नदी जो यहाँ पर अपने वास्तविक रूप में आ जाता है और पुराणों में जैसा कि वर्णन है कि गया के फल्गु में पिंडदान करने के बाद अपने पूर्वज को अर्पण करने के लिए लोग पुनपुन में आते हैं। यह पवित्र भूमि है। तो हम लोग मिल करके गाएं, मैं औरंगाबादी हूँ, मैं औरंगाबादी, ना मेरी जाति ना मेरा मजहब, मैं मानवतावादी हूँ, मैं औरंगाबादी। प्यारे बच्चों, प्यारे मित्रों, प्यारे दर्शकगण, यह वीडियो को अवश्य सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।